भाई और बहनों, आज हम अखिलेश बबुआ के साथ मिलकर खाना खाएँगे। लाओ अखिलेश बबुआ, ये पतीला हमको दे दो, हमको बड़ी जोर की भूख लगी है, ला जल्दी दो हमको। अरे नहीं modi जी नहीं, हमको ज्यादा भूख लगी है, ये पतीले की सब्जी तो हम ही खाएँगे। अरे modi जी तुम तो आठ सालों से खा रहे हो, अब खाने की मेरी बारी है, अब मैं खाऊँगा पूरे पाँच साल। भाई और बहनों, ये देखो अखिलेश बबुआ कैसी बातें कर रहे हैं। अरे अखिलेश बबुआ, हमने कुछ नहीं खाया, हमने जनता की सेवा की है, जनता की सेवा। अरे हम तो फकीर आदमी है, झोला उठा के चल देंगे, या तो खाना खिला दो वरना हम झोला उठा के जा रहे हैं। अरे modi जी झोला उठा के तो तुमको जाना ही पड़ेगा, तुम्हारी बातें सुन सुन के मेरी नाक भी टेढ़ी हो गई। अरे अखिलेश बबुआ, ये तुम मुझसे भी तेज फेंकने लग गए अब तो। अरे भाई ठीक है, मैंने जनता को कुछ परेशान कर दिया, इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैंने नाक भी टेढ़ी कर दी तुम्हारी। अरे ठीक है modi जी, जो भी हो, पर मैं ये पतीला नहीं दूंगा, मुझे कुछ ज्यादा ही तेज भूख लगी है, तुम अपना झोला उठा के जाओ। अरे ओ modi चाचा, ये फावड़ा और खुरपा लेके कहाँ जा रहे हो? हम यहाँ पहले ही बहुत परेशान हैं, सारी फसल को यहाँ आवारा पशुओं ने बर्बाद कर दिया, अब तुम भी आ गए हमें बर्बाद करने के लिए। अरे नहीं नहीं अखिलेश जी, ऐसी बात नहीं है। अरे हम तो गरीब आदमी हैं, झोला उठाकर चल देंगे, अगर तुमको ऐसा ही लग रहा है तो। हम तो यहाँ योगी का काम देखने आए हैं। योगी जी कह रहे थे मैंने बहुत काम करा है अब की बार किसानों का, लेकिन मैं यहाँ क्या देख रहा हूँ, सारी फसल खवा दिया है आवारा पशुओं से। अरे modi जी, ये योगी भी तुम्हारी तरह जुमलेबाज निकला। जैसे तुमने कहा था कि हर किसी के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख आएंगे, ऐसे ही योगी ने कहा था कि मैं किसानों की आमदनी दुगनी कर दूंगा, लेकिन यहाँ तो हमारी आमदनी और उल्टी कम हो गई। अरे अखिलेश जी, मैं योगी की तरफ से क्षमा मांगता हूँ, अगर उसने नहीं किया तो डबल आमदनी मैं कर दूंगा किसानों की। और पंद्रह लाख रुपए की बात ऐसी है, मैं हर किसी के खाते में पंद्रह लाख जरूर डलवाऊंगा, बस थोड़ा इंतजार करिए, जब तक पंद्रह लाख सबके खाते में नहीं आ जाते तब तक मुझे ही वोट करते रहिए। अरे ओ योगी चाचा, ये मेरे पिछवाड़े में इंजेक्शन क्यों घुसेड़ रहे हो? अरे मैंने क्या बिगाड़ दिया तुम्हारा? मेरा तो पहले ही हाथ तोड़ दिया ओवैसी ने। अरे अखिलेश बाबू, पहले तो ये चाचा चाचा कहना बंद करिए। अरे तुमको हम कहाँ से चाचा नजर आते हैं बताइए जरा, कहाँ से लग रहे हैं हम तुमको चाचा? अरे तुम हमारे चाचा हो। अरे दूसरी तुम ओवैसी की बात कर रहे हो। अरे ओवैसी की बात छोड़ो, वो तो बड़ा आदमी है, वो तो किसी के भी हाथ पैर तोड़ सकता है। उनकी बातें सुनो, उनकी बातें सुन सुन के दिमाग की नस फट जाती है। अरे ठीक है योगी जी, अब से हम तुमको चाचा चाचा नहीं कहेंगे, लेकिन अपना ये इंजेक्शन तो हटाओ मेरे पिछवाड़े से। मेरा पिछवाड़ा सुझा दिया तुमने, ये पूरा एक लीटर का इंजेक्शन मेरे पिछवाड़ा में घुसेड़ दिया। अरे ठीक है अखिलेश बबुआ, हम अपना इंजेक्शन तब हटाएंगे जब तुम अपने पिछवाड़े के दूसरे हिस्से पे भी एक और इंजेक्शन ठुकवाओगे।
वरना तो हम ये इंजेक्शन हटाने वाले नहीं हैं। और एक बात और बता देता हूँ, यूपी में सरकार हम ही बनाएंगे अखिलेश बबुआ। अरे ओ modi चाचा, योगी से कहिए कि मेरी लुंगी को छोड़ दे, मेरी लुंगी को जल्दी छुड़वाओ वरना मेरी इज्जत उतर जाएगी। modi जी, modi जी जल्दी कहिए इनसे, मैंने कच्छा भी नहीं पहना। चुप बे बुड़बक, हम तुमको बचाने नहीं तुमको डुबाने आए हैं। हमारे ही खिलाफ चुनाव लड़ोगे और हम ही तुमको बचाएंगे? क्या हम तुमको पागल नजर आ रहे हैं? अरे modi चाचा हमको माफ कर दीजिए, हमको अब की बार बचा लीजिए। योगी से कहिए कि हमारी लुंगी छोड़ दे वरना मेरी सारी इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। modi जी प्लीज। हाँ ठीक है ठीक है, मैं योगी जी से बात करता हूँ। योगी जी क्या कहते हैं? योगी जी बताइए, अब इनकी लुंगी को छोड़ दें? क्या कहते हो तुम, जल्दी बताओ। अरे नहीं modi जी नहीं, ये अखिलेश बड़ा झूठ बोलता है। अगर हमने आज इनको छोड़ दिया तो यहाँ से जाने के बाद ये मायावती को भी अपने साथ ले लेगा।
अच्छा।
अरे modi जी नहीं नहीं, मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रहा, मैं कसम खा के कहता हूँ modi जी एक बार मेरी लुंगी को छुड़वा दीजिए, मैं तो इस देश को ही छोड़कर चला जाऊंगा modi जी, कसम से, बस लुंगी छुड़वा दीजिए योगी से कह के। अरे योगी जी मेरे पिछवाड़े में आग क्यों लगा रहे हो? आग लगाओ तो अमित शाह के पिछवाड़े में लगाओ।
Oh no!
उन्होंने ही तो कहा था जो बारहवीं करने के बाद दसवीं करेगा उनको लैपटॉप मिलेगा। वाह योगी जी वाह। अरे क्या बात कर रहे हो अखिलेश बबुआ, हम अमित शाह के पिछवाड़े में आग नहीं लगा सकते। अगर मैं अमित शाह के पास चला भी गया तो मेरे ही पिछवाड़े में आग लगा देगा। अरे ये कैसी बात कर रहे हो योगी जी, तुम्हारे पिछवाड़े में आग तो ये जनता लगाएगी दस तारीख को, देखना तुम्हारा पिछवाड़ा धुआं धुआं कर देगा, धुआं धुआं। अच्छा बेटे हमको डरा रहे हो, दस तारीख को देखना तुम्हारी cycle पंचर हो चुकी है, पंचर। हमारा फूल तो इस तरह लहरा रहा है जैसे वैलेंटाइन डे के दिन लहराता है। अरे योगी जी ये वैलेंटाइन डे वाली बात तुम तो मत करो, कम से कम तुम क्या जानो प्यार क्या होता है। बातें कर रहे हो वैलेंटाइन डे की, तुम्हारे खुद के बीवी नहीं, बच्चे नहीं, दूसरों को भी प्यार नहीं करने देते।